जय हिंद दोस्तों, अगर आप एक किसान हैं, अगर आपको pradhanmantrikisansammannidhiyojana का तरफ से लाभ यानी कि दोस्तों पैसा नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pradhanmantrikisansammannidhiyojana का जो ऑनलाइन फॉर्म है, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करके यानी दोस्तों आप ऑनलाइन घर बैठे सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन से आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास रेशन कार्ड है, आधार कार्ड है, तो दोस्तों आप घर बैठे ऑनलाइन के थ्रू आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करके आप pradhanmantrikisansammannidhiyojana का तरफ से सालाना छः हज़ार रुपया का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये सभी जानकारी हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आप सभी को बताने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप कीजिए एंड तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपका मोबाइल फोन से कोई भी एक इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करना होगा। दोस्तों इंटरनेट ब्राउजर ओपन करने के बाद इसमें आपको चार्ज करना होगा pmkisan। दोस्तों pmkisan सर्च करने के बाद सबसे पहला जो लिंक मिलेगा pmkisan.gov.in, ये pm kisansammannidhiyojana का ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक पर क्लिक करने के बाद ये ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद दोस्तों इसमें मैंडेटरी दो ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों इंस्टॉलमेंट का जो अपडेट है नया फार्मर यानी दोस्तों न्यू आवेदन के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन दोस्तों दूसरा जो ऑप्शन है ई के वाई सी का, दोस्तों ई के वाई सी नया किसान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो का लास्ट में ये भी जानेंगे आप लोग pmkisan यानी कि pradhanmantrikisansammannidhiyojana में ई के वाई सी कैसे करा सकते हैं। तो दोस्तों न्यू आवेदन करने के लिए वेबसाइट पर आने के बाद आपको जाना होगा फार्मर कॉर्नर पर। उसके बाद आपको इसमें दो नंबर का जो ऑप्शन मिलेगा, देखिए इसमें लिखा होगा न्यू फार्मर registration, ये वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। दोस्तों न्यू फार्मर registration पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों ये पेज भी आने के बाद सबसे पहले इसमें लिखा होगा देखिए रूरल फार्मर registration, मतलब जो गांव एरिया से बिलोंग करते हैं सबसे पहले सेलेक्ट होगा। उसके बाद इसमें लिखा होगा देखिए अर्बन फार्मर registration। दोस्तों अगर आप शहर का है तो दोस्तों आप दो नंबर का बॉक्स में क्लिक करना होगा। अगर आप गांव एरिया से बिलोंग करते हैं तो, तो इसमें आपको पहला जो ऑटोमेटिक सेलेक्ट होगा इसमें रहने दीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद सबसे पहले इसमें आपको आधार नंबर पेश करना होगा। उसके बाद इसमें मोबाइल नंबर डालना होगा। जो भी मोबाइल नंबर आपके साथ है वही मोबाइल नंबर आप इसमें डाल दीजिएगा। दोस्तों मोबाइल नंबर डालने के बाद इसमें आपको राज्य को सेलेक्ट करना होगा। भारत का जितना भी राज्य है सभी राज्य इसमें आपको दिखाई देगा। आपका जो भी राज्य है इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद ये जो कैप्सा दिखाई दे रहा है ये कैप्सा ये बॉक्स में डालना होगा। बॉक्स में डालने के बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। दोस्तों गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी मिलेगा। तो दोस्तों ओटीपी को ये बॉक्स में डालना होगा।
ओटीपी डालने के बाद दोबारा से ये जो कैप्सा दिखाई दे रहा है, ये कैप्सा आपको ये बॉक्स में डालना होगा। कैप्सा डालने के बाद सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। दोस्तों सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक इंटरफेस ओपन होगा, जिसमें आपको दोबारा से ओटीपी डालना होगा। आपने जो भी आधार नंबर दिया है उसी आधार में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड होगा। तो दोस्तों वही आधार ओटीपी इसमें डालना होगा। दोस्तों आधार ओटीपी डालने के बाद आपको क्या करना होगा, ये जो कैप्सा है दोबारा से आपको इसमें फिल करना होगा। दोस्तों कैप्सा डालने के बाद आपको वेरीफाई आधार पर क्लिक करना होगा। दोस्तों वेरीफाई आधार पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक इंटरफेस ओपन होगा, जिसमें आपको न्यू फार्मर registration करने का, यानी कि दोस्तों नया किसान आवेदन करने के लिए जो भी फॉर्म है फॉर्म आपके सामने मिल जाएगा। तो दोस्तों अब हम जानेंगे ये फॉर्म आप फिलअप कैसे कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप गाइड मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आपका जो भी स्टेट आपने सेलेक्ट किया था वही स्टेट इसमें ऑटोमेटिक सेलेक्ट होगा। उसके बाद इसमें आपको क्या करना होगा, आपका जो भी जिला है डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद इसमें ब्लॉक को सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद विलेज को सेलेक्ट करना होगा। ये आपका पहला डिटेल्स है। देखिए सब डिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है जो भी आपका तहसील है, तहसील को आप इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए आपको इसमें फार्मर पर्सनल डिटेल्स, दोस्तों इसी पर आने के बाद इसमें आपको कैटेगरी पर सेलेक्ट करना होगा। कैटेगरी देखिए इसमें आपको general, Aadhaar, S T, S C. अगर आप ओबीसी कैटेगरी का है तो दोस्तों आपको जनरल आधार पर क्लिक करना होगा। अगर आप एस सी, एस टी जो भी कैटेगरी आपका है, कैटेगरी कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद इसमें आपको फार्मर टाइप, तो दोस्तों फार्मर टाइप पर क्लिक करने के बाद इसमें आपको स्मॉल वन टू लेके दो हेक्टेयर ज़मीन, उसके बाद आधार। अगर आपके पास एक से लेके दो हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन है तो दोस्तों आप आधार पर क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों अगर आप छोटा किसान है तो दोस्तों आप जो स्मॉल है उसी पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना होगा, इसमें आपको जो टाइप है आधार ऑटोमेटिक सेलेक्ट होगा। उसके बाद इसमें देखिए आपको type of identity proof Aadhaar automatic select होगा। इसमें आधार नंबर ऑलरेडी रिमूव हो जाएगा लेकिन ऑटोमेटिक सेलेक्ट होगा। उसके बाद आधार में जो भी मोबाइल नंबर है ऑटोमेटिक इसमें दिखाई देगा। उसके बाद आधार में जिस तरह एड्रेस है ऑटोमेटिक इसमें दिखाई देगा, इसमें चेंज नहीं कर सकते क्योंकि आधार में सबसे पहले चेंज करना होगा, उसके बाद ही आपको इसमें होगा। दोस्तों उसके बाद इसमें पिन कोड, तो दोस्तों पिन कोड भी इसमें ऑटोमेटिक सर्वर में आ जाएगा। उसके बाद इसमें आधार जो भी आपका गार्जियन नाम होगा इसमें आ जाएगा ऑटोमेटिकली। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट आपको इसमें आ रहा है देखिए लैंड registration आईडी। दोस्तों लैंड registration आईडी अगर आपको नहीं पता है तो दोस्तों लैंड registration आईडी कैसे निकालना होता है, भारत का किसी भी राज्य से अगर आप बिलोंग करते हैं तो दोस्तों आप ऑनलाइन के माध्यम से लैंड registration आईडी निकाल सकते हैं। दोस्तों लैंड registration आईडी निकालने का जो प्रोसेस है उसी टॉपिक का ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, उसी वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पे दे दूंगा, वरना वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। आप मोबाइल फ़ोन से सिर्फ आप लैंड registration आईडी निकाल सकते हैं। उसके बाद इसमें जो मैंडेटरी है रेशन कार्ड नंबर, तो दोस्तों रेशन कार्ड नंबर आपको इसमें डालना होगा। उसके बाद इसमें डेट ऑफ बर्थ आधार में जिस तरह होगा सेम टू सेम इसमें दिखाई देगा।
उसके बाद देखिए जो इंपॉर्टेंट है इसमें एक्सेप्टेंस फॉर pm kisan मानधन योजना, इसी पर आने के बाद इसमें दो ऑप्शन दिखाई देगा, येस और नो। तो दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा आप लोग नो पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपने येस पर क्लिक कर दिया तो दोस्तों आपको पैसा पेमेंट करना होगा, इसीलिए आप नो पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको आना होगा नीचे, जिसमें आपको लिखा होगा देखिए ओनरशिप लैंड होल्डिंग, मतलब आपका जो लैंड है, आपका जो ज़मीन है, अगर आप सिंगल है, आपका नाम पर खुद आपका नाम पर है तो दोस्तों आप इसमें ऑटोमेटिक पर रहने दीजिएगा। अगर आपका ज़मीन अगर आपका ज़मीन का होल्डर दो तीन आदमी का अंदर है तो दोस्तों आपको इसमें ज्वाइन पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको इसमें ऐड पर क्लिक करना होगा। दोस्तों ऐड पर क्लिक करने के बाद देखिए इसमें आपको ज़मीन का रिकॉर्ड इसमें फिलअप करना होगा। सबसे पहले इसमें आपको सर्वे यानी कि दोस्तों जो खाता नंबर है इसमें डालना होगा। उसके बाद खसरा नंबर और दाग नंबर। तो दोस्तों खाता नंबर और दाग नंबर अलग होता है। खाता नंबर आपको क्या है, सीरियल नंबर जैसा मिलेगा और दाग नंबर आपका ज़मीन का जो खसरा नंबर है इसमें डालना होगा। उसके बाद इसमें एरिया, तो दोस्तों कितना हेक्टर ज़मीन है आप इसमें डालना होगा। तो दोस्तों हेक्टर से आप एरिया कर सकते हैं। आपको एरिया और हेक्टर नहीं पता है, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, कोई भी एक इंटरनेट ब्राउजर में जाके चार्ज कर सकते हैं बीघा टू हेक्टर। मतलब अगर आपके पास दो बीघा जमीन है तो दोस्तों इसमें आपका क्या कर सकते हैं, बीघा इन हेक्टर पर इसी तरह चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों चार्ज करने के बाद देखिए एक बीघा में कितना हेक्टर होता है इसका जानकारी मिल जाएगा। इसमें कैलकुलेट करके भी आप इसमें डाल सकते हैं कितना हेक्टर ज़मीन आपके पास है। दोस्तों अगर आपके पास तीन हेक्टर ज़मीन है तो दोस्तों इसमें क्या होगा, तीन हज़ार स्क्वायर फीट होगा। तो दोस्तों उसके बाद इसमें आता है देखिए लैंड ट्रांसफर स्टेटस। दोस्तों आपका नाम पर जो भी रजिस्टर ज़मीन है, अगर आपका इसी डेट से पहले से रजिस्टर है तो दोस्तों आप बिफोर पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपका नाम पर रजिस्टर ये 2019 के बाद रजिस्टर हुआ है आपका नाम पर, तो दोस्तों इसमें आफ्टर पर क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों मैंने फिर से रिपीट करता हूँ, देखिए अगर आपका ज़मीन ये 2019 से पहले से आपका नाम पर रजिस्टर है तो दोस्तों आप बिफोर पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपका 2019 के बाद आपका नाम पर रजिस्टर हुआ है ज़मीन तो दोस्तों आप आफ्टर पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इसमें आता है देखिए लैंड ट्रांसफर डिटेल्स। दोस्तों लैंड जो ट्रांसफर आपका नाम पर हुआ था, आपका फादर डेट होने के बाद हुआ है, यानी कि आपने पार्सेस किया है, तो ट्रांसफर का डिटेल्स आप इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका ज़मीन आप पार्सेस किया है यानी खरीदा है तो दोस्तों पार्सेस आप लैंड पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इसमें आता है आपका जो ज़मीन कब आपका नाम पर रजिस्टर हुआ था उसी का डेट इसमें डालना होगा। दोस्तों ज़मीन का ये सब डिटेल्स डालने के बाद दोबारा से इसमें आधार नंबर डालना होगा। डालने के बाद आपको ऐड ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो ऐड पर क्लिक करने के बाद आपका जब भी ज़मीन है इसमें ऐड हो जाएगा। उसके बाद इसमें आप चेक कर सकते हैं खसरा नंबर सबको डिटेल्स। अगर आपका डिटेल्स कोई भी मिस्टेक हुआ है तो दोस्तों आप डिलीट पर क्लिक करके दोबारा से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको सबसे नीचे जाना होगा, जिसमें आपको लिखा होता है देखिए अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, मतलब आपका जो ज़मीन का रिकॉर्ड है, लैंड का डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड करना होगा। यानी दोस्तों जमाबंदी का जो कागज़ है इसमें अपलोड करना होगा।
अपलोड के लिए आपको क्या फाइल का जो साइज़ है आपको 100 के से ज़्यादा होगा तो दोस्तों इसमें अपलोड नहीं होगा। तो दोस्तों आप नॉर्मली आप इसमें फ़ोटो खींच के अपलोड कर दीजिएगा, इसमें आपको 100 के से ज़्यादा नहीं होगा। अपलोड करके आपको फाइनली सेव पर क्लिक करना होगा। सेव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सेव पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक इंटरफेस ओपन होगा जिसमें आपको registration नंबर दिखाई देगा। यह registration नंबर आप pradhanmantrikisansammannidhiyojana का registration नंबर होगा। यह registration नंबर से आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं, यह registration नंबर से आप वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आपका पैसा ट्रांसफर होगा तो दोस्तों ये registration नंबर से आप चेक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह आपको registration करना होता है। तो दोस्तों registration करने के बाद आपको क्या करना होगा, अपने आधार कार्ड से डिटेल्स को भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों registration कंप्लीट होने के बाद फिर से आपको pm kisan sammannidhiyojana का पोर्टल पर आके फार्मर कॉर्नर पे जाना होगा। ये जो आपको स्टेटस ऑफ सेल्फ registration उसी पर क्लिक करना होगा, क्योंकि दोस्तों इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं आपका जो registration है सक्सेस हुआ है या पेंडिंग पर हुआ है या रिजेक्ट पर है, इसका स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए आपने जो भी आधार नंबर दिया था वही आधार नंबर इसमें आपको पेस्ट करना होगा। उसके बाद ये जो कैप्चा है सेम कैप्चा आपको इसमें डालना होगा। दोस्तों सेम कैप्चा डालने के बाद चार्ज ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। चार्ज पर क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक फाइल मिलेगा जिसमें आपका देखिए फार्मर का नाम डिटेल्स मिलेगा, आपका जो registration है पेंडिंग पर है यानी कि दोस्तों वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ है या एक्सेप्ट है, इसका जानकारी आप इसका मदद से ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर अगर आपको और कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैसेज कीजिएगा। चैनल पे पहले बार है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।